नमस्कार साथी, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, जैसे कि अपनी सीरीज चल रही है क्वार्टर फोर रिजल्ट की, तो उसके अंदर कल रतन पावर india लिमिटेड का क्वार्टर फोर रिजल्ट आया था। तो रिजल्ट कैसे आया था और आगे trading सेशन कैसे रहने वाला, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए रतन, आ, RattanIndiaPowerLtd, तो कंपनी के नाम से समझा कंपनी किस सेगमेंट के, पावर सेगमेंट के और थर्मल प्लांट के द्वारा कंपनी ये अपने पावर जनरेशन का काम करते हैं। देख सकते हैं अमरावती और नासिक के अंदर इनका थर्मल प्लांट चल रहे हैं। तो, तो बेसिकली देखिए कोयले को लेकर जो आउटकम निकल के आई थी कि जो थर्मल प्लांट है उनको डे बाय डे डिक्रीज किया जाएगा, बट अब जिस तरह से पावर की क्राइसिस चल रही थी तो रिजल्ट आने के बाद से समझ आ चुका है कि कम जो पावर थर्मल प्लांट है एकदम से बंद नहीं होंगे। तो इन शेयरों के अंदर काफ़ी समय से गिरावट का मूवमेंट देखने को मिला, बट जब Ratan power India limited quarter four का रिजल्ट आया तो उसने चौंका दिया। चौंकाने के बाद आज शेयर के अंदर फिर से अपर सर्किट लगा और आपने देखा होगा PowerShare के जितने भी छोटे मंझेले शेयर थे सबके शेयरों के अंदर तेजी देखने को मिली आपको। देखिए ज़्यादा एक्सप्लेन तो करना है नहीं, चलो समझते हैं क्वार्टर फोर का रिजल्ट कैसा आया था। तो इसका रिजल्ट देखें कल के दिन ही आया था बारह मई को, आज है तेरह मई और रात के नौ बज के पचास मिनट हो रहा है, मार्केट बंद हो चुका है। तो किसी भी तरह की कोई अमाउंट अपडेट तो देखने को नहीं मिल रही है, किसी तरह की कोई डिविडेंड डील देखने को नहीं मिल रही है। तो अब समझते हैं इसका रिजल्ट किस में आया था, करोड़ में आया था या लैक्स में, वो समझता है। फिर आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो इनकी जो अर्निंग्स आई थी वो आई थी करोड़ में आई थी। तो थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करके समझते हैं। देखिए मैं आ गया स्कैनर के साइड पे, RattanIndiaPowerLtd आपका nse bse दोनों पर रजिस्टर्ड कंपनी। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप है दो हज़ार चार सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए का। Stock आर ओ सी इसका चल रहा है six point eighty six percent का। बुक वैल्यू इसके माइनस में four point zero point four point four चल रही है। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक नहीं दिया, इसका फेस वैल्यू दस रुपये का है। अब देखिए कंपनी क्या कह रही है, कंपनी कह रही है एक्सपेक्ट कर रही है, एक्सपेक्टेड कर रही है कि क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे देने के लिए। अब देखिए मार्च दो हज़ार बाईस इस क्वार्टर में इनकी टोटल सेल हुई है आठ सौ तेईस करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट निकल के आया इनको एक सौ तिरासी करोड़ रुपए का और नेट प्रॉफिट भी इनको आया माइनस में तीन सौ दस करोड़ रुपए का। और अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर इस क्वार्टर में हुआ माइनस में जीरो पॉइंट फिफ्टी एट। तो लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करें तो लास्ट क्वार्टर सेल थी आठ सौ पाँच करोड़, बढ़ के हुई है आठ सौ तेईस करोड़। और लास्ट क्वार्टर ऑपरेशन प्रॉफिट दो सौ अड़तालीस करोड़ था, वो घट के हुआ एक सौ तिरासी करोड़। साथ ही साथ नेट प्रॉफिट की बात करें तो last quarter net profit minus में तीन सौ सतासी करोड़ था, वो घट के हुआ माइनस में तीन सौ दस करोड़। तो अर्निंग पर शेयर की बात करें तो earning per share last quarter zero point बहत्तर था माइनस में, वो घट के हुआ जीरो पॉइंट तो आप देखिए क्वार्टर क्वार्टर सेल में इजाफा देखने को, ऑपरेशन प्रॉफिट नेट प्रॉफिट में तो घटत देखने को मिली हमारे को, ऑपरेशन प्रॉफिट में घटत देखने को मिली, बट वही नेट प्रॉफिट के अंदर जो मुनाफा घाटा था वो घाटा कम होने को देखने को मिला है। साथ ही साथ अर्निंग पर शेयर के अंदर भी जो माइनस में चला था 0.72 वो घट के हुआ 0.58। तो रिजल्ट तो अच्छा देखने को मिल रहा है क्वार्टर क्वार्टर वाइज। अब ये रही भाई compare last year sale March 2021, तो लास्ट ईयर सेल थी आठ सौ बासठ करोड़, वो घट के हुई है 823 करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा 218 करोड़ था, वो घट के हुआ एक सौ तिरासी करोड़। साथ ही साथ हमारा जो नेट प्रॉफिट पॉजिटिव में था उनतालीस करोड़, वो घाटे में गया 310 करोड़ रुपए का। और आप देखेंगे अर्निंग पर शेयर हमारा पॉजिटिव में था 0.07, वो बढ़ के हुआ घाटे में 0.58। अब एक चीज़ समझिए कि अब इसमें क्या देखने को मिल रहा है, जो ईयर ईयर वाइज उसमें सेल में भी कमी देखने को मिली है, साथ ही साथ अर्निंग पर शेयर यानी लास्ट ईयर कंपनी मुनाफे में थी, इस, इस, इस ईयर कंपैरिजन करेंगे ईयर वाइज तो कंपनी घाटे में जा चुकी है। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट देखने को मिल रहा है। बाकी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट में थोड़ी सी ग्रोथ देखने वाली, कंपनी ने अपना कर्जा कम किया, ये पॉजिटिव साइन देखने को मिल रहा है। अब इसके अंदर और क्या है तो देखिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं तो मार्च 2022 देखिए लास्ट क्वार्टर प्रमोटर की होल्डिंग 44.19 थी, वो घट के हुई है 44.06। साथ ही साथ एफ I S की होल्डिंग 0.17 थी, वो बढ़ के हुए 0.21 हो गई है। अब डी I S की भी होल्डिंग देखिए लास्ट क्वार्टर 14.12 थी, वो घट के हुए 13.42। तो अब पब्लिक की होल्डिंग 42.43 हो गई है। तो आप देख सकते हैं इस क्वार्टर में प्रमोटर ने होल्डिंग घटाई है, साथ ही साथ एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई घटाई है, बढ़ाई है, बट डी I S ने अपनी होल्डिंग घटाई है। तो एक नेगेटिव पॉजिटिव पॉइंट यहाँ देखने को मिल रहा है शेयर होल्डिंग पैटर्न में। बाकी देखिए रिजल्ट तो क्वार्टर क्वार्टर में अच्छा देखने को मिल रहा है, बट रिजल्ट कितना सस्टेन रखता है, कितनी तेजी दिखाता है, वो आपको थोड़ी देर में एक्सप्लेन करता हूँ मैं आपको। देखिए ये गूगल पर ओपन कर रखा है, तो आज के दिन ये मोटा मोटा यानी कि साढ़े चार परसेंट सर्किट लगा के बंद हुआ है, यानी पूरा पाँच परसेंट सर्किट लगा के बंद हुआ है। तो आप देख सकते हैं तो आज ये ओपन होता चार रुपये पचास पैसे पे, हाई मारा इसने चार रुपये पचपन पैसे का, लो मारा इसने चार रुपये पैंतालीस पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका नौ रुपये सत्तर पैसे, फिफ्टी टू इसका तीन रुपये का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने हमारे को टू पॉइंट पंद्रह परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। वन मंथ के अंदर साढ़े बाईस परसेंट गिर चुका है। सिक्स मंथ के अंदर ये अभी तक हमारे को सोलह परसेंट की रिटर्न दे चुका है पॉजिटिव में। ईयर टू डेट के अंदर होता है इसे इकतालीस परसेंट गिर चुका है ये, यानी छः महीने भी पहले आपके पोर्टफोलियो में शेयर आपने लिया होगा तो आज के दिन में भी आज को सोलह परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। देखिए रिजल्ट का इम्पैक्ट आपको आज के दिन, कल के दिन रिजल्ट आया था, रिजल्ट के अंदर थोड़ा सा पॉजिटिव न्यूज़ आया तो उसके बिहाफ पे देखिए शेयर ने आज अपर सर्किट फिर से मारा है, बट अपर सर्किट सस्टेन नहीं रखा। देख सकते हैं आप गिरता बढ़ता गिरता बढ़ता रहा आज के दिन ये।
तो ये देखिए आप गिरता बढ़ता यानी कि लोअर सर्किट की तैयारी करता, गिरा बढ़ा गिरा बढ़ा, ये कर रहा था इसके अंदर, तो लगा के अपर सर्किट तो बंद हुआ है। अब देखिए चार्ट पे कहाँ मूवमेंट, देखिए एक चीज़ आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। चार्ट पे तो पूरा डाउनफॉल देखने को मिला हमारे को, यानी आप देख सकते हैं इसने छः रुपये चौंसठ पैसे का एक हाई मारा था, वहाँ के बाद से लगातार ये डाउनफॉल की तरफ देखने को मिला इस शेयर के अंदर। और एक रैली चली थी पहले अप अपर सर्किट की, और अब वही रैली गिरावट की तरफ ट्रेड कर रही है। बट एक चीज़ यहाँ समझने वाली है, देखिए रिजल्ट तो थोड़ा सा क्वार्टर क्वार्टर अप ट्रेंडिंग की तरफ देखने को मिला है। अब इसमें आपको करना क्या है, रिजल्ट का इंपैक्ट आपको थोड़े दिन तक देखने को मिलेगा, फिर से इसमें प्रॉफिट बुकिंग लाजमी देखने को मिलेगी आपको, क्योंकि ये वाई भी कंपनी का रिजल्ट उतना अच्छा देखने को नहीं मिला है। बट क्वार्टर क्वार्टर भाई कंपनी ने अपना घाटा था उसको कम किया, ये पॉजिटिव साइन देखने को मिल रहा है। अब देखिए इसमें क्या करना है, देखिए अभी आपको फ्रेश बाइंग तो बिल्कुल नहीं करनी है। अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, अगर रिस्क लेना चाहते हो तो अभी बाय कर सकते हो, अदरवाइज आपको होल्डिंग रखनी है तो आप होल्डिंग करिए, क्योंकि आज इसमें जो अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ इसमें बाइंग हुई है और साथ ही साथ ओवरसेल बहुत जोन से शेयर अब अप ट्रेंड की तरफ वापस जा रहा है आरएसआई के अंदर, तो ये भी इंडिकेशन हमारे को तेजी के दिखा रहा है। तो आपको क्या करना है इसके अंदर, तो आपको अगर आपके पास है तो इसे होल्ड रखिए। अगर आपको जब भी इसमें प्रॉफिट बुकिंग करनी है तो आप इसमें प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि रिजल्ट का इम्पैक्ट आपको आपको तीन से चार दिन तक देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी भी शेयर के अंदर पूरे डाउनफॉल के ट्रेंड है, कोई अप ट्रेंड के चार्ट पर कोई अप ट्रेंड के पैटर्न देखने को नहीं मिल रहा है। रिजल्ट की तेजी देखने को मिली, क्या पता अब आने वाला जब भी मार्केट ओपन होगी इसके अंदर तेजी दिखाएगा गिरावट, वो आने वाले टाइम पे आपको पता चल जाएगा। बट अभी के लिए अगर आपके पास थोड़ा बहुत मुनाफा देखने को मिल रहा है, अगर सही आपको लगता है कि आपको इसमें अच्छा प्रॉफिट अर्न हो चुका है, आप निकल सकते हैं, छोटे मोटे घाटे के साथ निकल सकते हैं। बट जब तक ये शेयर अपने पाँच रुपये के ऊपर ट्रेड नहीं करता, जब तक इसके अंदर तेजी के दमखम देखने को नहीं मिलेंगे। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.